bcom फर्स्ट ईयर और कक्षा ग्यारहवीं के प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका indiaso f.t में। मैं हूं आपका sdmsir और आज आप जानेंगे लेखांकन के आधारभूत सिद्धांत। ये है लेखांकन के financialaccounting या लेखांकन आप कहें उसका यह पार्ट टू, और ये वीडियो इम्पोर्टेंट है कक्षा ग्यारहवीं के बच्चों के लिए, bcom फर्स्ट ईयर के लिए। यहाँ पर हमने लेखांकन क्या है, इसके अर्थ क्या होते हैं, परिभाषा क्या है, उद्देश्य क्या है, विशेषता क्या है, सब कुछ को जाना था डिटेल से। तो हमने शुरुआत किया था कक्षा ग्यारहवीं के बुक से, जो कि भाग एक है लेखांकन की प्रस्तावना। यहाँ पर मैंने आपको समझाया था लेखांकन का अर्थ, बही खाते का अर्थ, ठीक है, लेखांकन बही खाते का अर्थ, लेखांकन की विशेषता, लेखांकन की अवस्था, बही खाता और लेखांकन में अंतर, लेखांकन के मुख्य उद्देश्य, सामान्य उद्देश्य, ठीक है। अब लेखांकन से लाभ और लेखांकन के दोष ये बचे थे, है ना। और हमें आज पढ़ना है लेखांकन के आधारभूत शब्द। आगे इधर की थ्योरी में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट हैं वो मैं आपको बता दूं। लेखांकन के मुख्य उद्देश्य और सामान्य उद्देश्य से क्वेश्चन आते हैं, साथ ही साथ बही खाता और लेखांकन में अंतर भी, ये भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। और बेसिक रूप से जो आपको पता होना चाहिए वो पूरा लेखांकन का अर्थ, विशेषता, परिभाषा, उद्देश्य, ये आपको स्पष्ट रूप से पता होना चाहिए। फिर आप चाहे ग्यारहवीं में हो चाहे bcom फर्स्ट ईयर में हो, ठीक है, क्योंकि ये लेखांकन का पूरा एक क्वेश्चन बनता है पंद्रह से बीस नंबर का, आठ नंबर का, छः नंबर का। आगे आप देखेंगे लेखांकन के कार्य है। लेखांकन के कार्य पूर्ण एवं नियमित होते हैं। लेखांकन विभिन्न पक्षकारों को वित्तीय परिणामों की सूचना प्रदान करता है। व्यवसाय की संपत्ति की सुरक्षा की जाती है। प्रबंधकों की सहायता प्रदान करता है। ट्रस्टी का कार्य करता है। वैधानिक आवश्यकताओं की पूर्ति करती है। दायित्व का निर्धारण करता है। तो ये आप देख सकते हैं कि लेखांकन के ये जो कार्य है, वैसे तो एग्जाम के दृष्टि से इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ तिमाही छमाही जैसे होता है उसमें दिए जा सकते हैं, वार्षिक में चांस बहुत कम है इनके, ठीक है। लेखांकन के लाभ, लेखांकन के लाभ पूछे जा सकते हैं और ये एक बेसिक सा साधारण क्वेश्चन है। साधारण क्वेश्चन ऐसा है, एग्जाम में ऐसे कॉमन क्वेश्चन आते हैं जिसको ना पढ़ा हुआ व्यक्ति भी लिख सके, कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं। तो यहाँ पर इस चैप्टर से ये आपका एक क्वेश्चन है जिसमें लिखा है लेखांकन के लाभ। देखिए लिखने से क्या लाभ हो सकता है किसी भी व्यवसायी या व्यापारी को, या किन को लाभ हो सकता है, ये आपको बताना है। तो देखिए लिखने से व्यापारियों को लाभ होगा, लिखने से कर्मचारियों को लाभ होगा, लिखने से विनियोजकों को, सरकार को, उपभोक्ता को, सभी को लाभ होगा। अपने लेन देन, अपने व्यवसाय का हिसाब किताब अगर आप रखेंगे तो आपको एक, एक कर्मचारी के रूप में अगर मैं कहना चाहूँ तो आपको ये पता रहेगा कब कब आपने काम किया, कितना कितना आपको पैसा मिलना है, साल के अंत में बोनस आपको मिलना है कि नहीं, आपने कोई ऐसा काम तो नहीं किया जो आपको नहीं करना चाहिए था। तो लिखने से आपके पास पूरा ब्यौरा डेटा रहेगा कि कब कब आप काम पे आए हैं, कब हाफ टाइम पे गए थे, कब आपने कितना पैसा उधार लिया था। व्यापारियों को भी लाभ होता है कि कहाँ से कितने का माल खरीदा, कितने का माल दिया, प्रबंधक को कितना वेतन दिया, कर्मचारी को कितना दिया, सबका ब्यौरा स्पष्ट रूप से हमें पता रहता है। तो लिखने से सभी को लाभ होता है। सरकार को लाभ होता है कि किसी पर कितना टैक्स लगाया जाए, कितना टैक्स लगा है, है ना। संपूर्ण सूचनाओं का ज्ञान लिखने से ही मिलता है जो किसी व्यवसाय या किसी उद्देश्य से लिखा गया हो, है ना। तो ये भी बहुत सरल टॉपिक है, इसको भी आप पढ़ेंगे और देखेंगे हर एक पॉइंट को अगर आप दो लाइन को दो बार पढ़ते हैं तो ये पूरा का पूरा आप एग्जाम में एग्जैक्ट लिख सकते हैं, ठीक है। आज हमें जानना है लेखांकन के आधारभूत सिद्धांत या आधारभूत शब्द। हाँ, उससे पहले आपको ये जान लेना है कि लेखांकन की सीमा क्या है। ये भी मैं आपको ऐसे समझा देता हूँ, आप एक बार पढ़ेंगे तो खुद से पूरा लिख सकते हैं। लेखांकन की चार सीमाओं में सबसे पहला सीमा है लेखांकन से व्यवसाय की संपूर्ण सूचना प्राप्त करना संभव नहीं है। देखिए, व्यवसाय एक नहीं अनेक प्रकार के होते हैं और अनेक प्रकार के व्यवसाय की सूचना केवल लिखने से या लेखांकन से नहीं मिल सकता। उसके लिए प्रत्यक्ष व्यापार में आपको जाना होता है, मार्केट में घूमना होता है, जानना होता है कि किस किस तरह के व्यापार हो सकते हैं, कौन कौन से प्रतिद्वंदी हो रहे हैं, मार्केट में क्या चल रहा है। तो ये तो सब, ये तो पूर्णतः सत्य है कि केवल लिखने से सभी जानकारी नहीं मिल सकती, तो यही इसका दोष बताया गया है। दूसरा दोष, लेखांकन विवरण पूर्ण एवं शुद्ध नहीं होते। हाँ भाई, हम जो हाथ से लिखते हैं वो कभी भी पूर्ण और शुद्ध नहीं होता, कुछ ना कुछ गलती हो सकती है। जैसे मैंने ही कुछ कुछ वीडियो में दो के जगह तीन लिख दिया है, जिसमें कई बच्चों ने कमेंट भी किया है। तो जो भी आप ब्यौरा तैयार करते हैं उसमें क्रम सही हो या अंक सही हो निश्चित नहीं है, कुछ ना कुछ मिस्टेक हो जाती हैं। तो जो भी लेखांकन के आंकड़े होते हैं वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलती में होते हैं, तो पूर्ण और शुद्ध नहीं होते। तीसरा पॉइंट है, लेखांकन से व्यवसाय के वर्तमान विक्रय मूल्य का ज्ञान नहीं हो सकता। बिल्कुल सही है, मार्केट में हमेशा उतार चढ़ाव चलते रहता है, उच्चावचन होता है, जिसको आप मूल्य ह्रास में पढ़ेंगे। तो होता क्या है, जैसे कि आ, कल मार्केट में अगर चालीस रुपये किलो, सौ रुपये किलो टमाटर बिक रहा था, तो हो सके आज पचास या साठ या दस रुपये भी हो जाए। तो हर दिन आप मार्केट जा करके देखेंगे, हर दिन रेट थोड़ा अलग अलग रहता है। तो केवल लिखने से आपको वर्तमान विक्रय मूल्य का ज्ञान नहीं हो सकता, एकदम कॉमन सी बात है, यही इसकी सीमा है। चौथा, लेखांकन आंकड़े मुख होते हैं, मुख मतलब वो बोल नहीं सकते। तो ये एक अंक कैसे बोलेगा? मान लो मैं दो लिखता हूँ तो बोलेगा क्या मैं दो हूँ, या गलती से मुझे दो लिख दिया है मैं चार हूँ, नहीं बोल सकता ना। तो आंकड़े मुख होते हैं, ये इसकी सीमा है। तो ऐसा बेसिक सा इसका सीमा बता दिया है, जो कि एक मजाक का तत्व है, बोलना नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी लिख दिया है, ये लेखांकन की सीमा है बोल करके, ठीक है। तो हो सके इसको भी एग्जाम में पूछा जा सके, और है भी वैसे दोष वगैरह पूछते भी हैं, लाभ और दोष को एक साथ भी पूछते हैं, ठीक है। अब अब आपको जो पता होना चाहिए ना लेखांकन के आधारभूत शब्द, हम उस पर आते हैं। अब उसमें कुछ कुछ शब्द यहीं से स्टार्ट हो गए हैं, जिसकी मैं, जिसको मैं आपको यहाँ से समझाता हूँ। जैसे कि स्वामी के बारे में आपको पता होना चाहिए, स्वामी क्या है। <clears throat> स्वामी व्यवसाय के वर्तमान नियोक्ता एवं स्वामी व्यवसाय की लाभदायकता एवं वित्तीय सुदृढ़ता के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं। लाभ में कमी या वृद्धि, संपत्तियों में कमी या वृद्धि आदि सूचनाएं लेखांकन या प्रकाशित लेखों से प्राप्त की जाती है, ठीक है। तो स्वामी कौन होते हैं? स्वामी को ही इंग्लिश में ऑनर बोलते हैं। व्यवसाय के वर्तमान नियोक्ता एवं स्वामी व्यवसाय की लाभदायकता एवं वित्तीय सुदृढ़ता के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, लाभ में कमी या वृद्धि, संपत्तियों में कमी या वृद्धि आदि की सूचनाएं लेखांकन या प्रकाशित लेखों से प्राप्त करना चाहते हैं, यही व्यापार के स्वामी हैं। लेनदार क्या होते हैं? लेनदार वह व्यक्ति होते हैं जिन्हों जिन्होंने हमें उधार दिया है। तो ऐसे व्यक्ति जो माल अथवा सेवाएं उधार देते हैं लेनदार कहलाते हैं। जब किसी संस्था की साख क्षमता संदिग्ध नहीं होती है तो लेखांकन बे बे बेहिचक माल एवं सेवाएं उधार दे देते हैं। यहाँ पर वे साख सीमा को सुरक्षित बिंदु तक बढ़ाते हैं। लेखांकन सूचनाएं व्यावसायिक संस्था की वित्तीय क्षमता का सहज अनुमान लगाने में सहायक सिद्ध होता है। बाकी बहुत डिटेल जरूरी नहीं है, आप एक लाइन में ये भी लिख सकते, यही लिख सकते हैं जो दिया गया है। ऐसे व्यक्ति जो माल या सेवाएं उधार देते हैं लेनदार कहलाते हैं। ठीक है। ऋण ऋणदायी संस्थाएं वही है जिससे आपको लोन मिलता है, पैसा मिलता है, बैंक होता है, कोई संस्था होती है, कोई कंपनी, कोई व्यक्ति हो सकता है जो आपको ऋण दे रहे हैं। ठीक है। सरकार सरकार के बारे में आपको तो पता है, सरकार लेखांकन सूचनाओं के आधार पर ही आयकर, बिक्री कर, उत्पादन कर, शुल्क कर, अन्य करों का निर्धारण कर उन्हें प्राप्त करती है। लेखे सच्चा एवं उचित चित्र प्रस्तुत करे सरकार ऐसा चाहती है, है ना। तो विभिन्न प्रकार के टैक्स लगाती सरकार आपके व्यापार को देख करके उसको लीगल घोषित करती है, इलीगल घोषित करती है। तो इसलिए आपके पास लेख सही होना चाहिए, जो भी आप कार्य कर रहे हैं उसका सही अनुमान, सही लेखांकन आपके पास होना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। लेखांकन के आधार शब्द जो कि यहाँ से स्टार्ट है। हाँ, लेखांकन के प्रकार भी कुछ क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं, जो कि है वित्तीय लेखांकन, लागत लेखांकन, प्रबंधकीय लेखांकन, कर लेखांकन, सामाजिक दायित्व लेखांकन। तो सबसे पहला जो आप बुक आप पढ़ रहे हैं और जो आपने फर्स्ट ईयर में रखा है वो आपका financialaccounting, जो हम बुक पढ़ रहे हैं। तो financialaccounting आप अभी पढ़ रहे हैं। सेकेंड ईयर में आपको पढ़ना है लागत लेखांकन, फिर आपको पढ़ना है मैनेजमेंट अकाउंट, मैनेजमेंट accounting, है ना। लागत लेखांकन मतलब कॉस्ट accounting, प्रबंधकीय लेखांकन मतलब मैनेजमेंट accounting, और फाइनल में आपको मिलेगा टैक्स accounting. ठीक है, डायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स आपको वहाँ मिलेगा। और उसके बाद अगर आप आगे और पढ़ते हैं तो सामाजिक दायित्व लेखांकन, सोशल, ये आपको नहीं मिलेगा, है ना। एम कॉम में भी ये नहीं होता। तो बस यही चार आपके लिए मुख्य होते हैं जो कि आपको फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, फाइनल में पूरा का पूरा पढ़ा दिए जाते हैं। ठीक है, अब सबके बारे में थोड़ा थोड़ा डिटेल दिया है, इसको ना पढ़ के हम अपने मेन टॉपिक में आते हैं, वरना आज का ये टॉपिक छूट जाएगा। तो है आधारभूत शब्द। तो क्या क्या शब्द आपको पता होना चाहिए, ठीक है, एकदम मुख्य रूप से आपको पता होना चाहिए पूंजी क्या होती है, प्रभाव इसका किधर होता है। तो व्यापारी द्वारा व्यापार में धन कमाने के उद्देश्य से लगाया गया नगद धन, नगद माल या कोई भी संपत्ति पूंजी कहलाती है। पूंजी का मतलब व्यक्ति केवल पैसे से लगाता है, लेकिन commerce में पूंजी का अर्थ थोड़ा अलग है। व्यापारी या व्यापार के स्वामी द्वारा धन कमाने के उद्देश्य से अपने व्यापार में लगाया गया नगद धन, माल या कोई भी संपत्ति उसकी पूंजी कहलाती है।
मैं इसको शॉर्ट में कहता हूँ, व्यापार जिन चीज़ों से प्रारंभ होती है, जिन चीज़ों से शुरुआत की जाती है, वो सब के सब पूंजी होती है। ठीक है, तो मेरे शब्दों को लिख सकते हो या फिर इसमें जो बताया उसको भी लिख सकते हो, दोनों ही सटीक है। दूसरे शब्दों में यह कहा जा सकता है कि धन का वह भाग पूंजी कहा जाता है जो पुनः धन प्राप्त करने के लिए उद्योग व्यापार में विनियोजित किया जाता है। ठीक, तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। दूसरा है आहरण। आहरण व्यवसाय के स्वामी द्वारा निजी प्रयोग के लिए व्यवसाय से निकाली गई रकम या वस्तु के कोषों से किया गया कोई निजी भुगतान आहरण कहलाता है। कुल मिलाकर आप ये समझ लो, जो व्यापार को प्रारंभ किए हैं मालिक चार पांच लोग मिल करके, उन्हीं को अगर कुछ धन की आवश्यकता है तो वो जितना पैसा था व्यापार में लगा चुके हैं तो उन्हीं में से कुछ पैसा निकाल लेते हैं। तो व्यापार से धन निकालना या कोई वस्तु निकाल लेना या माल निकाल लेना या कोई भी संपत्ति का थोड़ा सा भाग निकाल लेना आहरण कहलाता है। ठीक है, जब आप अपने बैंक से पैसा निकालते हैं तो भी आहरिंग ड्राविंग कहलाता है, आहरण कहलाता है ना, विड्रॉ कहलाता है। दायित्व, दायित्व क्या होता है? जो भी आपने लेनदार के रूप में पढ़ा, ठीक है, ऐसे खर्चे या ऐसे भुगतान जो कि आपको करना है, आपने नहीं किया है तो वो आपके दायित्व प्रकट करते हैं। कुछ व्यक्तियों से आपने उधार लिया है, उनको पैसे देने हैं तो वो आपके दायित्व है कि उनको पैसा चुकाना है। तो व्यापार में व्यापारी अन्य पक्षों से भी सहयोग लेता है, इनके सहयोग के बिना व्यापार करना संभव नहीं होता है। अतः व्यापारी को छोड़कर व्यापार में जिन अन्य पक्षों को धन उधार चुका दिया, जिनसे धन उधार लिया जाता है, है ना, और जिनको धन नहीं चुकाया जाता वो दायित्व कहलाते हैं। अब दायित्व के कुछ रूप हैं बच्चों, स्थायी दायित्व, चालू दायित्व, संयोगिक दायित्व। तो स्थायी दायित्व क्या होता है? इसको फिक्स्ड लिबिलिटी कहते हैं। व्यापार के ऐसे दायित्व स्थायी दायित्व की श्रेणी में आते हैं जिनका भुगतान दीर्घ अवधि के पश्चात किया जाना होता है, जैसे कि दीर्घ अवधि के ऋण, ऋण पत्र आदि। कुछ लोन ऐसे होते हैं जो लंबे समय के लिए होते हैं, मतलब एक दो साल नहीं, बीस साल, तीस साल, पचास साल, तो इतने लंबे अवधि के लिए अगर कोई ऋण दिया गया है तो ऐसे ऋण स्थायी दायित्व कहलाते हैं। चालू दायित्व क्या होता है? जो एकदम डेली मंथली होते हैं वो चालू दायित्व कहलाते हैं। तो व्यापार के ऐसे दायित्व जिनका निकट भविष्य में भुगतान आवश्यक होता है, जैसे कि जस्ट अगले साल एक महीने बाद, है ना, जिसे आप बीमा पटाते हैं, सालाना बीमा होता है, होता है ना, सालाना होता है, क्वार्टरली, ईयरली, आपने हाफ सुना होगा, छः महीने तीन महीने का। तो ये जो दायित्व होते हैं संयोगी चालू दायित्व होते हैं, जिसमें कुछ उदाहरण है लेनदार, बैंक का देविका, देवी पत्र, अल्पकालीन ऋण इत्यादि। संयोगिक दायित्व क्या होता है? ऐसे दायित्व जो भविष्य में उत्पन्न हो सकते हैं उन्हें संभावना या संयोजित या आकस्मिक दायित्व कहते हैं, जैसे भुनाए गए विपत्रों पर दायित्व, न्यायालय के लंबित प्रकरण, क्षतिपूर्ति के दावे आदि, है ना। कुछ दायित्व ऐसे होते हैं जो भविष्य में उत्पन्न हो सकते हैं, वो दायित्व कहलाते हैं संयोगिक दायित्व। ठीक, तो आ, हमें व्यापार, जिस तरह का हम व्यापार कर रहे हैं उसके माध्यम से भी एक अनुमान लगा के चलते हैं कि कल कल ऐसा हुआ तो हमें क्या करना है, है ना। जैसे कि मान लेते हैं हमने अगर आज एक लाख का माल हम बेच रहे हैं लगातार तीन सालों से, तो हमें लगता है अब हमारी बिक्री बढ़ रही है बढ़ रही है, तो हम सीधा पाँच लाख का सामान मंगा लें, या अभी मैं सोच लूँ कि अगले साल मैं पाँच लाख तक का सामान मंगाऊंगा, तो ये एक दायित्व उत्पन्न हो रहा है कि मैं उतना मंगाऊंगा तो उतना नगद तो नहीं मंगाऊंगा, एक लाख का नगद रहेगा, चार लाख का उधार रहेगा, ऐसा हो सकता है, है ना। तो भविष्य में क्या दायित्व उत्पन्न हो सकते हैं इसका हम अनुमान लगाते हैं, तो ऐसे दायित्व ही संयोगी दायित्व कहलाते हैं, संयोगी या संयोजित। अगला है संपत्ति। संपत्ति क्या होती है? जो आपके व्यापार में लगी हुई है, जो आपके व्यापार का आधार है वही आपकी संपत्ति है। जैसे कि भूमि, जहाँ पर आप फैक्ट्री बनाएंगे तो वो भवन, ठीक है, वो मशीन, वो यंत्र, जो भी चीज़ें उससे आपका काम चलेगा वो सब आपकी संपत्ति है। तो व्यापारी की ऐसी व्यापारी की ऐसी वस्तुएं जो व्यापार संचालन में सहयोग प्रदान करती है, जिन पर व्यापार का स्वामित्व होता है, व्यापार की संपत्ति कही जाती है। संपत्ति में उस धन की राशि को शामिल किया जाता है जिसे अन्य पक्ष से लेना होता है। अब देखिए, दायित्व की तरह संपत्ति भी तीन तरह की होती है, स्थायी, चालू और अमूर्त। स्थायी, व्यापार में स्थायी प्रयोग के लिए ली गई संपत्ति स्थायी होती है, जैसे कि जिसको हम हिला डुला नहीं सकते, यहाँ से वहाँ ले जा नहीं सकते। जैसे कि आपका है भूमि, जमीन को आप यहाँ से वहाँ नहीं ले जा सकते, ये स्थायी संपत्ति के उदाहरण है। चालू संपत्ति, व्यापार में अस्थायी संपत्ति, अस्थायी प्रयोग की वस्तुएं जिनका उपयोग अल्पकालीन होता है, जो परिवर्तित होती रहती है, चालू संपत्ति कहलाती है। ठीक है, तो कुछ संपत्ति ऐसी होती है जो बदलती रहती है, ठीक है, चालू संपत्ति कहलाती है। जैसे कि अनबिका माल, रोकड़ शेष, बैंक शेष इत्यादि। आपका पैसा, आपका बिना बिका हुआ माल जो बिकने से बच गया, सब आपकी संपत्ति है, लेकिन ये बदल जाते हैं। आज नहीं बिका कल तक बिक जाएगा, फिर उसमें से भी कुछ बच सकता है, तो ये बदलते रहते हैं। ऐसी संपत्ति चालू संपत्ति कहलाती है। तीसरा है अमूर्त संपत्ति। अमूर्त का मतलब होता है इनविजिबल, इमॉर्टल, जो दिखाई नहीं देता। ठीक है, तो कुछ संपत्ति ऐसी होती है जिसको हम देख नहीं सकते, केवल महसूस कर सकते हैं। तो जिसको देखा छुआ नहीं जा सकता, ऐसी संपत्ति अमूर्त संपत्ति कहलाती है। वही शब्द इसमें लिखा हुआ है और उस संपत्ति को बोलते हैं ख्याति। क्या बोलते हैं? ख्याति। ख्याति मतलब प्रसिद्धि, प्रतिष्ठा। आप देखते हैं यूट्यूब पे कोई व्यक्ति फेमस है, कोई व्यवसायी बहुत फेमस है, कोई हीरो बहुत फेमस है, तो उसकी प्रसिद्धि के कारण आप उसको जान रहे हैं, लेकिन उस प्रसिद्धि को आप देख नहीं सकते, बस महसूस कर सकते हैं कि इसके करोड़ों फैन है या इसके लाखों फैन है, है कि नहीं? आप अंबानी को जान सकते हैं पर उसकी प्रसिद्धि को नहीं जान सकते, मतलब उसको छू नहीं सकते। प्रसिद्धि को जान रहे हैं, छू नहीं सकते। प्रसिद्धि को केवल महसूस किया जाता है कि ये व्यक्ति कितना फेमस है या नहीं है। ठीक, ये तो हो गया कुछ आधारभूत शब्द। अब जिसमें आगे आपको पता होना चाहिए, जिनसे अभी आपके क्वेश्चन में आपको कंफ्यूजन क्रिएट होता है, तो इसलिए इसको पढ़ के रखना बहुत ज़रूरी है। आगम, व्यापारिक क्रियाओं के परिणाम स्वरूप व्यापार को प्राप्त होने वाली धनराशि को आगम कहते हैं। व्यापारिक क्रियाओं के प्रतिफल स्वरूप व्यापार को प्राप्त होने वाली धनराशि आगम कहलाती है। जैसे कि माल के विक्रय से प्राप्त राशि, सेवाओं के विक्रय से प्राप्त राशि। व्यवसाय के दिन प्रतिदिन की व्यावसायिक क्रियाओं से आगम की उत्पत्ति होती है, अर्थात इसकी आवृत्ति बार बार होती है। ठीक है, तो जिनसे व्यापार को धन मिलता है वही है आगम, जैसे विक्रय से पैसा मिलना या किसी सेवा से पैसे मिलना। खर्च, व्यवसाय में लाभ प्राप्त करने के लिए कोई भी भुगतान खर्च कहा जाता है, है ना। जैसे कि आपने विक्रय किया, लेकिन विक्रय के लिए कुछ खर्च करना पड़ा, तो वो भी खर्च इसमें खर्च कहलाती है। तो वही लाभ या भुगतान प्राप्त करने के लिए जो भी आपने खर्च किया वो खर्च कहलाएगी। संपत्ति के खरीदने पर खर्च इत्यादि का खर्च। अब कुछ खर्च पूंजीगत खर्च होते हैं, है ना, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। देखो तो स्थायी संपत्ति को खरीदने, लाने व उसकी स्थापना करने में जो भी खर्च होता है उसको पूंजीगत खर्च बोलते हैं। तो मशीन और यंत्र वगैरह जो आप खरीदते हैं ना, उस पर जो खर्च होता है वो पूंजीगत खर्च कहलाता है, जो कि बार बार उत्पन्न नहीं होते, एक ही बार होते हैं। आयगत खर्च, एक लेखा अवधि में किया गया ऐसा खर्च जिससे मिलने वाला लाभ उस अवधि तक ही सीमित होता है, आयगत खर्च कहलाता है। ऐसे व्ययों से व्यवसाय की लाभार्जन क्षमता बढ़ती बढ़ती नहीं है, वरन इस व्ययों में लाभार्जन क्षमता को बनाए रखने में मदद मिलती है। ठीक है, हर खर्चों को याद रखना। व्यय आगम हेतु निर्गमित की गई वस्तुओं एवं सेवाओं के लिए चुकाई गई धनराशि को व्यय कहते हैं। आगम हेतु निर्गमित की गई वस्तुओं एवं सेवाओं के लिए चुकाई गई धनराशि को व्यय कहते हैं। जैसे कि कच्चे माल का क्रय और क्रय विक्रय पर दिया गया भाड़ा, ईंधन, किराया, ब्याज, ये व्यय है ना। तो जो भी चीज़ें आप प्राप्त कर रहे हैं उसके लिए आपने जो भी खर्च किया है वो आपका व्यय कहलाता है, व्यय। अब आय क्या होता है? आगम तथा व्यय की अंतर राशि ही आय है, अर्थात कुल आगम की राशि से किया गया कुल खर्चों को घटा देंगे तो जो प्राप्त होता है वही आय कहलाता है। ठीक है, तो आय बराबर होता है आगम माइनस व्यय। ठीक, हानि, तो हानि बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। अगर आपने पचास हज़ार के सामान को साठ हज़ार में बेचा तो दस हज़ार रुपये का लाभ हुआ। ठीक है, लेकिन उसी पचास हज़ार के या साठ हज़ार के माल को हमने पचास या चालीस में बेचा तो हमें हानि होगा। ये है। कुछ चीज़ें आपने पचास साठ हज़ार का माल किसी को बेचा, दस हज़ार का माल रास्ते में नुकसान है, नष्ट हो गया तो वो आपके लिए हानि है। चोरी हो जाता है, जल जाता है, तो अन्य कारणों से, प्राकृतिक कारणों से और हानि होती है, यही हानि कहलाती है। लाभ आपको पता है, दस के सामान को बीस में या पंद्रह में बेचा, ये आपका लाभ है, है ना। तो लाभ तब होता है जब आपने किसी माल का उत्पादन किया और विक्रय किया, उसमें जो खर्च है वो बहुत कम है विक्रय की राशि की तुलना में, तो वो आपका लाभ कहलाती है। ठीक है, वीडियो अब बंद होने वाला है क्योंकि थ्री टू वन का काउंटडाउन चल रहा है। वीडियो समाप्त।